हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Rama ki tasty recipe में। आज हम बनाएंगे बहुत ही tasty, बहुत ही मज़ेदार manchurian, एकदम restaurant style. तो आइए शुरुआत करते हैं बनाने की। manchurian बनाने के लिए कुछ हमने सब्जियां ली हैं, आइए बताते हैं क्या-क्या सामान है। एक कटोरी हमने शिमला मिर्च ली है, छोटा-छोटा साइज हमने काट लिया है। और एक कटोरी हमने पत्ता गोभी ली है, पत्ता गोभी को हमने कद्दूकस कर लिया है। और ये आधी कटोरी हमने गाजर ली है। और ये हमने ग्रीन प्याज ली है, जो लंबी वाली प्याज होती है ना, हरी वाली, वो ली है। और ये प्याज के देखिए इस तरीके से हमने कट कर लिया है। ये हमने एक बॉयल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे पत्ता गोभी जो हमने कद्दूकस किया था, ग्रीन प्याज, आधी चम्मच नमक ऐड करेंगे। अब इन्हें हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आपके पास अगर और भी सब्जियां हों तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं, जैसे बीन्स हो गई, शिमला मिर्च हो गई, तो इसमें भी ऐड कर सकते हैं मिक्स करते समय। और फूल गोभी हो गई, आप उसे भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अभी हमने सिर्फ पत्ता गोभी और हरी प्याज ली है और नमक डाला है। इन्हें अच्छे से हम मिक्स करके मिला के पाँच मिनट के लिए रख देंगे। इसमें जितना भी मॉइस्चर होगा वो सब निकल जाएगा। पाँच मिनट हमारे हो चुके हैं और अब इसमें इस तरीके से हम पानी निकाल लेंगे, जितना भी हमारा निकलेगा। इससे हमारे जो कोफ्ते बनेंगे वो बहुत अच्छे बनेंगे। इस तरीके से आप नमक डाल के पानी ज़रूर निकालें। ये देखिए इस तरीके से हम पानी निकाल लेंगे। ये हमने गाजर ली है, गाजर का भी इसी तरीके से हम पानी निकाल लेंगे। ये देखिए इतना पानी सब्जियों में से निकल चुका है। इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, जब हम कोई सी भी सब्जी बनाएंगे उसमें यूज कर लेंगे। अब हम बाउल में दोबारा से ये अपना सब सारी सब्जियां डाल देंगे। पत्ता गोभी, प्याज और शिमला मिर्च हमने ऐड कर दिया है। अब हम डालेंगे गोल वाली प्याज बारीक चॉप करी हुई, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच नमक स्वाद अनुसार और आधी से भी आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच कुटा हुआ लहसुन। आप अदरक लहसुन का भी पेस्ट यूज कर सकते हैं। और ये हमने एक चौथाई चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड किया है और कॉर्नफ्लोर से थोड़ा सा कम हमने मैदा यूज किया है। और हम बहुत ही अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम मिक्स कर लेंगे हाथों की मदद से।
हमें इस तरीके से मिक्स करना है जिसके ये बॉल बन सकें। और अगर आपका डो अच्छे से तैयार ना हो तो इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर या मैदा ऐड कर सकते हैं ताकि आपकी बॉल बहुत अच्छे से बने। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से हमारा एक बॉल बन चुका है। इस तरीके से ही आपको तैयार करने हैं और बाकी सारे बॉल आपको इसी तरीके से बना बना के रख लेने हैं, जितने बड़े साइज़ की आपको चाहिए। ये देखिए, सारे बॉल हमारे एकदम रेडी हो चुके हैं। ये देख सकते हैं आप कितने अच्छे हमारे बॉल एकदम बन के तैयार हुए हैं। अब हम बढ़ते हैं अपनी कढ़ाई की ओर इनको फ्राई करने के लिए। कढ़ाई गरम करके हमने इसमें थोड़े सी ज़्यादा मात्रा में ऑयल डाल दिया है। आप जो सा यूज करते हैं आप वही डालिएगा। हमने यहाँ पे रिफाइंड यूज किया है। और आप एक बॉल इस तरीके से डालकर देख लें कि हमारे बॉल एकदम घुल तो नहीं रहे हैं, घुलने नहीं चाहिए। और फ्लेम को आप मीडियम रखिएगा, ना ज़्यादा हाई ना ज़्यादा लो। लो रखेंगे तो अच्छे नहीं बनेंगे और अगर हाई करेंगे तो ये ऊपर से एकदम मतलब ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएंगे। कच्चे रह जाएंगे तो आप मीडियम फ्लेम पे इन्हें फ्राई करिएगा। और एक एक करके सारे बॉल डाल देंगे अब हम। ये देखिए, सारे बॉल हमने डाल दिए हैं और अच्छे से इन्हें फ्राई करने देंगे हम मीडियम फ्लेम पे। अब सारे बॉल को हमने अच्छे से एक एक करके पलट लिया है और पलट पलट के हम सेकेंगे ताकि कहीं से कच्चे ना रह जाएं और हर तरफ से सिक जाएं। गोल्डन ब्राउन होने तक हमें सेकना है, फ्राई करना है मतलब। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। इन्हें हम एक टिश्यू पेपर पे प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, सारे बॉल हमने निकाल लिए हैं। अब कढ़ाई में से ऑयल हमने कम कर दिया है, तीन से चार छोटी चम्मच छोड़ा है ऑयल। अब इसमें हम डाल देंगे अदरक और लहसुन। अदरक लहसुन अच्छे से हम डाल के भून लेंगे। manchurian में अदरक लहसुन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप ज़्यादा मात्रा में ज़रूर डालें। अदरक और लहसुन हमारा ब्राउन हो चुका है हल्का, तो अब इसमें हमने हरी मिर्च ऐड कर दी है। अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें हम प्याज ऐड कर देंगे, शिमला मिर्च ऐड कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे हम एक छोटी कटोरी कॉर्न।
आपके पास हो तो आप यूज कीजिएगा, वरना तो आप स्किप कर सकते हैं। हमारे पास थी तो इसलिए हमने यूज कर ली। एक चम्मच हम ऐड करेंगे ब्लैक विनेगर, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस और एक चम्मच रेड चिली सॉस और अच्छे से हम चला लेंगे। आधी चम्मच ऐड करेंगे हम नमक, स्वाद अनुसार ध्यान रखिएगा, नमक हमने पहले भी यूज किया था। और आधी चम्मच से भी थोड़ा सा हम यूज करेंगे हम काली मिर्च और उसके बाद थोड़ा सा हम यूज करेंगे हल्का सा गरम मसाला और अच्छे से चला लेंगे। और हमें ये हाई फ्लेम पे भूनना है, ज़्यादा पकाना नहीं है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना। उसके बाद दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लेके हम इसका घोल बना लेंगे और थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे। उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। एक गिलास हमने पानी ऐड कर दिया है। आपको ग्रेवी कितनी खानी है, किस हिसाब से रखनी है, आप उतना रखिएगा। उसके बाद हमने कॉर्नफ्लोर और डाल दिया है जो बचा हुआ था। कॉर्नफ्लोर का घोल बना लें आप, तभी डालें। और अब उबाल आने देंगे। यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक चम्मच शेजवान सॉस। यहाँ पर मैंने veg manchurian masala mix add किया है। किसी भी दुकान पे आसानी से मिल जाएगा, तो आप ज़रूर ऐड करें, इससे हमारे manchurian में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। एक से दो मिनट के लिए उबाल लगवा लिया है। उसके बाद हमने अपने सारे बॉल डाल देने हैं manchurian के जो हमने बनाए थे। सारे manchurian डालने के बाद एक से दो उबाल लगवा लेना है। और ये देखिए कितने अच्छे से हमारे manchurian एकदम बन चुके हैं। और जितनी आपको ग्रेवी रखनी है आप उसी हिसाब से ग्रेवी रखें, और जितना ज़्यादा इसे हम पकाएंगे उतनी ज़्यादा ये थिक होती जाएगी, क्योंकि कॉर्नफ्लोर हमने डाला है। तो कॉर्नफ्लोर से यही होता है कि हमारी ग्रेवी एकदम गाढ़ी बनती है, एकदम बहुत बढ़िया टेस्ट आता है ग्रेवी में। तो आप इस तरीके से एक बार बनाकर ज़रूर देखें, आपको बहुत पसंद आएंगे। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पे प्रेस ज़रूर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। और घर पर ही आप बहुत आसानी से manchurian बना के खा सकते हैं, तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए कितने सॉफ्ट हमारे manchurian बने हैं। जब तक के लिए बाय बाय।